अब हम अध्ययन करेंगे बारहवीं बायोलॉजी के अंतर्गत चैप्टर का नाम है principle of inheritance and variation, वंशागतिकी का सिद्धांत और विभिन्नताएँ। इसके अंतर्गत मैं अगले टेस्ट का ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन है उसका मैं आप लोगों को अध्ययन करा रहा हूँ। ठीक है, ये लगभग फोर्थ या फिर फिफ्थ टेस्ट है, क्योंकि कई बार ये देखा गया है कि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं पुस्तकों से नहीं मिलते हैं, मेरे जो यूट्यूब चैनल है उसमें भी नहीं मिलते हैं। तो मैं आप लोगों को अतिरिक्त कलेक्शन देने के उद्देश्य से कुछ ऐसे ऐसे क्वेश्चन देता हूँ ताकि आपको उस विषय, उस चैप्टर से संबंधित अतिरिक्त नॉलेज मिल सके। तो यहाँ पर देखते हैं कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। ठीक है, ये सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। सभी क्वेश्चन नीट लेवल का है। इनमें से अधिकांश ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कुछ न कुछ कंपटीशन परीक्षा में आए हुए हैं और कुछ को मैं अपने स्वयं बनाया हूँ। ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है जी, तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है आज का, बाह्य केंद्र की अनुवांशिकता, एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इनहेरिटेंस। बाह्य या बाह्य केंद्रकी अनुवांशिकता, एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इनहेरिटेंस या साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस, या इसका एक और शब्द होता है एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल इनहेरिटेंस। इसको तीन नामों से जाना जाता है। एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल इनहेरिटेंस हिंदी में कहा जाता है अतिरिक्त गुणसूत्री सिद्धांत। एक और नाम है साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस, एक और नाम है एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इनहेरिटेंस। अब आप लोगों को मैं शाब्दिक रूप से बता रहा हूँ, तब ये पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। हमारे शरीर में जो इनहेरिटेंस होते हैं, आनुवांशिकता जो पाई जाती है, वो न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमोसोम होते हैं उसमें पाए जाते हैं। आप सबको पता होगा, कोशिका होती है, कोशिका के मध्य में न्यूक्लियस होती है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम और क्रोमोसोम के अंदर डीएनए या फिर जीन होते हैं। तो जो क्रोमोसोम होते हैं आनुवांशिकता का वाहक कहलाते हैं, मतलब जो आनुवांशिकी जो पदार्थ होते हैं, डीएनए जो जीन होते हैं, क्रोमोसोम में ही पाए जाते हैं और क्रोमोसोम की सहायता से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाते हैं। जब क्रोमोसोम की सहायता से जाते हैं तब इसको कहा जाता है क्रोमोसोमल इनहेरिटेंस, क्योंकि क्रोमोसोम की सहायता से जाती है। चूँकि ये न्यूक्लियस के अंदर पाई जाती है, जिसके कारण इसको कहा जाता है Intra nuclear inheritance, intra nuclear inheritance. लेकिन इसको हम लोग बोलेंगे एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इनहेरिटेंस, क्योंकि न्यूक्लियस के बाहर होती है और क्रोमोसोम द्वारा नहीं होती है, तो इसको कहा जाता है एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल इनहेरिटेंस। क्योंकि ये केंद्रक के बाहर होती है, मतलब साइटोप्लाज्मा में होती है, तो ये कहलाती है साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस। ठीक है, तो जो साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल इनहेरिटेंस है, एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इनहेरिटेंस है, इनके जीन किस में पाए जाते हैं, जिस, किस, जिसके कारण ये होता है, तो इसका उत्तर है सी, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट। आप लोग को पता होगा जो डीएनए होता है केवल क्रोमोसोम में नहीं पाई जाती है, कुछ मात्रा में माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट में भी पाए जाते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट में जो जीन पाए जाते हैं, डीएनए पाए जाते हैं, ये भी कुछ मात्रा में अनुवांशिकी का कार्य कर सकते हैं। अतः इसको साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस या एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल इनहेरिटेंस या एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इनहेरिटेंस। क्लियर। अगला क्वेश्चन है, ई कोलाई में संलग्नता समूह की संख्या। ई कोलाई एक बैक्टीरिया का नाम है, एस्चेरिचिया कोलाई, इसमें लिंकेज ग्रुप की संख्या होती है। तो आप लोगों को मैं पढ़ाते पढ़ाते बताया था, यहाँ पर लिंकेज ग्रुप की संख्या होती है टोटल क्रोमोसोम की संख्या के आधी, टोटल क्रोमोसोम की संख्या की आधी। उदाहरण के तौर पर हम लोग लेते हैं जैसे कि मानव में, मानव में क्रोमोसोम की संख्या होती है टोटल संख्या छियालीस, तो मानव में होती है लिंकेज ग्रुप की संख्या ट्वेंटी थ्री, तेईस। इसी प्रकार से ड्रोसोफिला मक्खी, उसमें क्रोमोसोम की संख्या होती है आठ, मतलब एट, तो उसमें कहना चाहिए लिंकेज ग्रुप की संख्या होती है चार। तो यहाँ पर आपको बताना है ई कोलाई में, तो ई कोलाई में ये बैक्टीरिया है, इसमें लिंकेज ग्रुप की संख्या होती है, उत्तर आ जाएगा बी, सॉरी सी, मतलब एक होती है। इसमें टोटल क्रोमोसोम की संख्या दो होती है। तो यहाँ पर लिंकेज ग्रुप कितना रहेगा, एक रहेगा, वन रहेगा, मतलब उत्तर क्या है, सी है। क्लियर, याद रख लेंगे, मानव में तेईस, ड्रोसोफिला में चार और ई कोलाई में एक। आगे, मेंडल ने यह पाया कि कुछ लक्षण स्वतंत्र अपव्यूहन नहीं करते हैं। उत्तरकालीन शोधकर्ताओं ने, मतलब बाद के साइंटिस्ट ने यह पाया कि इसका कारण क्या है। मेंडल ने तीन सिद्धांत दिए थे, प्रभाविता का नियम, पृथक्करण का नियम, स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। स्वतंत्र अपव्यूहन के नियम में इन्होंने बताया था जो कारकों की जो जोड़ी होती है एक दूसरे को प्रभावित किए बिना स्वतंत्र रूप से अगली पीढ़ी में जाते हैं। लेकिन मेंडल ने यह पाया कि कुछ लक्षण स्वतंत्र रूप से अगली पीढ़ी में नहीं जाते हैं। तो बाद के शोधकर्ताओं ने इसका उत्तर क्या दिया, ये कारण क्या है, लिंकेज है।
संलग्नता है, क्योंकि संलग्नता के कारण जैसे क्रोमोसोम अगली पीढ़ी में जाती है, जीन उनके साथ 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 जाते हैं, उनका पीछा नहीं छोड़ते हैं। इसी को कहा गया है संलग्नता, साथ में हमेशा रहना। तो मेंडल ने ये कहा था स्वतंत्र रूप से जाते हैं अलग होकर, तो स्वतंत्र रूप से अलग होकर नहीं जाने का बाद में कारण बताया गया, उसका कारण क्या है? लिंकेज। और मेंडल ने कहना चाहिए लिंकेज का अध्ययन नहीं किए थे। क्लियर। अगला क्वेश्चन है, द्विगुणित जीव में क्रॉसिंग ओवर उत्तरदायी है। द्विगुणित जीव में क्रॉसिंग ओवर उत्तरदायी है, तो क्रॉसिंग ओवर मतलब होता है जीनों का आदान प्रदान, जीन एक्सचेंज। जीन एक्सचेंज, जीनों का आदान प्रदान होना ही क्या कहलाता है विज्ञान शब्द में? क्रॉसिंग ओवर। ये कहना चाहिए होमोलोगस क्रोमोसोम समजात गुणसूत्रों के बीच होती है। दो समजात गुणसूत्र होते हैं, एक गुणसूत्र का कुछ भाग दूसरे में चले जाते हैं और दूसरे का पहले में आ जाते हैं, मतलब जीनों का आदान प्रदान होना ही क्या कहलाता है? क्रॉसिंग ओवर कहलाता है। तो क्रॉसिंग ओवर किसके लिए जिम्मेदार होते हैं? तो उत्तर है डी, जीन के पुनः संयोजन के लिए। जीन के पुनः संयोजन के लिए इसको कहा जाता है जेनेटिक रिकम्बिनेशन। जीनों का आदान प्रदान होना जेनेटिक रिकम्बिनेशन, मतलब आदान प्रदान होने के बाद जेनेटिक रिकम्बिनेशन होती है, जिसके कारण ही आगे चलकर जीवों को क्या होता है? विकास होता है। हम लोग देखते हैं जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उच्च जीवों में, तो जो चाइल्ड पैदा होते हैं टोटल सौ परसेंट माता पिता के समान नहीं होते हैं। उसका कारण क्या होता है? क्रॉसिंग ओवर। और क्रॉसिंग ओवर के कारण क्या होगा? विकास होगा, अनुकूलन होगा। जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तो क्रॉसिंग ओवर नहीं होता है, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से उत्पन्न हुए जीव अपने माता पिता के सौ प्रतिशत समान होते हैं, जिसके कारण एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से उत्पन्न होने वाले जीवों को क्या कहा जाता है? क्लोन कहा जाता है, और उसमें विकास नहीं होगा, अनुकूलन की संभावना नहीं होती है। क्लियर। आगे, संलग्नता का सिद्धांत देने वाला वैज्ञानिक है। तो लिंकेज का सिद्धांत मुख्य रूप से मॉर्गन ने दिया था, लेकिन उनके सहयोगी कौन थे? कैसल। तो उत्तर आ जाएगा A, Morgan and Castle. Linkage का सिद्धांत, theory of linkage. Crossing over के कार्य करने की इकाई है। क्रॉसिंग ओवर कार्य करने की इकाई है रिकान, म्यूटान, सिस्ट्रॉन। तो क्रियात्मक इकाई को कहा जाता है सिस्ट्रॉन। रिकान, म्यूटान, सिस्ट्रॉन, ये सब कहना चाहिए जीन की इकाई होती है। कई बार कहना चाहिए जीन क्या है, इसकी संरचना कैसे होती है, ये कैसे कार्य करते हैं, अभी तक भी सौ प्रतिशत क्लियर नहीं है। तो बेंजर नामक साइंटिस्ट ने जीन के लिए एक मॉडल दिया था, बेंजर नामक साइंटिस्ट ने जीन के लिए एक मॉडल दिया था, उसको बेंजर मॉडल ही कहा जाता है। उसके अनुसार इनकी तीन इकाई होती है, रिकान, म्यूटान, सिस्ट्रान। रिकान सबसे छोटी इकाई होती है, म्यूटान भी छोटी इकाई होती है, सिस्ट्रान क्या होती है, सबसे बड़ी इकाई होती है, जिसमें न्यूक्लियोटाइड की संख्या तीस हजार से ज़्यादा तक होती है। रिकान छोटी होती है, दो चार न्यूक्लियोटाइड। म्यूटान भी छोटी होती है, इनकी भी कहना चाहिए न्यूक्लियोटाइड की संख्या आठ दस जोड़ी होती है। सिस्ट्रॉन सबसे बड़ी होती है, इसमें न्यूक्लियोटाइड की संख्या तीस हजार से ज़्यादा होती है। ठीक है, रिकान रिप्लिकेशन की क्षमता, म्यूटान म्यूटेशन की क्षमता, सिस्ट्रॉन ये क्रियात्मक इकाई है, तो क्रॉसिंग ओवर की क्रियात्मक इकाई क्या हो जाएगा, सिस्ट्रॉन हो जाएगा। ठीक है जी, ये जीन की सबसे बड़ी इकाई होती है। आगे, लैंगिक जनन बढ़ाता है, लैंगिक जनन बढ़ाता है, तो लैंगिक जनन कौन बढ़ाएगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कौन बढ़ाएगा, तो जेनेटिक रिकम्बिनेशन बढ़ाएगा। कौन बढ़ाएगा, जेनेटिक रिकम्बिनेशन। मतलब जेनेटिक रिकम्बिनेशन अभी जस्ट आप लोग को बताया था मैं, क्रॉसिंग ओवर के कारण क्या होती है, जेनेटिक रिकम्बिनेशन होती है। जेनेटिक रिकम्बिनेशन का एक उदाहरण बता रहा हूं मैं, जीनों का पुनः संयोजन मतलब रीअरेंजमेंट, एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जाते हैं, मियोसिस होता है, मियोसिस डिवीजन के समय ही क्रॉसिंग ओवर होता है। जो फर्स्ट मियोसिस होता है, मियोसिस सेल डिवीजन को दो भागों में बांट देते हैं, meiosis one, meiosis two. Meiosis one, meiosis two, दोनों में प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज। तो जो प्रोफेज के अंतर्गत पांच उप अवस्था होती है, प्रोफेज के अंतर्गत पांच उप अवस्था होती है, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. Meiosis को पहले दो भागों में बांटिए, meiosis one, meiosis two. Meiosis one को चार भागों में बांटिए, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज। तो प्रोफेज के अंतर्गत पांच उप स्टेज, पांच उप स्टेज मतलब leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. तो कहना चाहिए लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पेकिटीन। पेकिटीन में कहना चाहिए क्रॉसिंग ओवर होता है। पेकिटीन में क्या होती है, क्रॉसिंग ओवर होती है, मतलब वहीं पर जीनों का आदान प्रदान होता है। जीनों का आदान प्रदान होने के बाद जीनों का पुनः रिकम्बिनेशन होता है, उसी को कहा जाता है जेनेटिक रिकम्बिनेशन। जेनेटिक रिकम्बिनेशन के कारण ही कहना चाहिए जो चाइल्ड बनते हैं माता पिता से भिन्नता दिखाई देते हैं, सौ परसेंट एक समान नहीं होते हैं, और इसी के कारण अनुकूलन होगा, विकास होगा। क्लियर। आगे क्वेश्चन है, युग्मित समजात गुण सूत्रों का पृथक्करण किस अवस्था में होती है? युग्मित समजात गुण सूत्रों का पृथक्करण किस अवस्था में होती है? अभी जस्ट आप लोग को बता रहा था मैं, जो मियोसिस डिवीज़न होता है, क्या होता है मियोसिस डिवीज़न, उसका मियोसिस फर्स्ट, उसके अंतर्गत prophase, metaphase, anaphase, telophase, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Prophase के अंतर्गत पांच उप अवस्था, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पेकीटीन, डिप्लोटीन, डाइकाइनेसिस। तो युग्मित समजात गुण सूत्रों का मतलब जो समजात गुण सूत्र होते हैं दोनों के जीनों का आदान प्रदान होता है। समजात गुण सूत्र के जीनों के बीच में जो आदान प्रदान होता है उसी को क्रॉसिंग ओवर बोलते हैं। और क्रॉसिंग ओवर होने के बाद दोनों समजात गुण सूत्र एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, आइसोलेट हो जाते हैं, पृथक्करण हो जाते हैं। तो कौन सी अवस्था में पृथक्करण होते हैं? तो इसका उत्तर है डिप्लोटीन। इसका उत्तर है डिप्लोटीन, याद रख लेंगे इसको। पेकीटीन अवस्था में क्रॉसिंग ओवर होगा, जीनों का आदान प्रदान होगा पेकीटीन अवस्था में, और आदान प्रदान होने के बाद दोनों समजात गुणसूत्र एक दूसरे से क्या होते हैं, पृथक होते हैं। तो कौन सी अवस्था में पृथक होती है? डिप्लोटीन। एक और अवस्था होती है, यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पेकीटीन, डिप्लोटीन, डाइकाइनेसिस, पांच उप अवस्था होती है। ठीक है, तो जो डाइकाइनेसिस होती है उसमें टर्मिनलाइजेशन की क्रिया होती है, उपांति भवन की क्रिया होती है। उसको भी एक बार सेट में पूछा गया था, एक बार व्यापम में पूछा गया था। मतलब टर्मिनलाइजेशन की क्रिया किसमें होती है? तो जो पांचवा उप स्टेज होता है डिप्लोटीन के बाद डाइकाइनेसिस, उसी में उपांति भवन टर्मिनलाइजेशन की क्रिया होती है। क्लियर। एक बार आया था जाइगोटीन में साइनेप्सिस होती है, दोनों समजात गुणसूत्र एक दूसरे के पास में आ जाते हैं, युग्मन हो जाते हैं, साइनेप्सिस हो जाते हैं। तो साइनेप्सिस की क्रिया, युग्मन की क्रिया जाइगोटीन में होगा, पेकीटीन में क्रॉसिंग ओवर होगा, डिप्लोटीन में एक दूसरे से अलग हो जाएंगे, और डाइकाइनेसिस में टर्मिनलाइजेशन उपांति भवन की क्रिया होती है। क्लियर। आगे क्वेश्चन है, जेनेटिक रिकम्बिनेशन किसके द्वारा होता है? ये वही क्वेश्चन है, जेनेटिक रिकम्बिनेशन किसके द्वारा होता है या फिर किस समय होता है? तो अभी आप लोग को बता रहा था meiosis division and fertilization, meiosis division के समय ही होता है। क्लियर। आगे है, मानव में एलोसोम्स गुणसूत्र की संख्या होती है। मानव में एलोसोम्स गुणसूत्रों की संख्या होती है, इसके बारे में पहले ऑब्जेक्टिव में बताया था। हमारे शरीर में क्रोमोसोम की संख्या होती है, मान लो चवालीस प्लस लिंग क्रोमोसोम, यदि मेल है तो एक्स वाई, फीमेल है तो एक्स एक्स। जो चवालीस होते हैं उसको कहा जाता है ऑटोसोम्स, चवालीस होते हैं उसको कहा जाता है ऑटोसोम्स, लेकिन दो और बच गया, फीमेल में एक्स एक्स और मेल में एक्स वाई, उसको कहा जाता है सेक्स क्रोमोसोम, लेकिन आजकल एलोसोम्स कहा जाता है। लिंग क्रोमोसोम को क्या कहा जाता है? एलोसोम या एलोसोम्स कहा जाता है। क्लियर? उसमें और ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो जो वाई क्रोमोसोम होते हैं, मेल में जो वाई क्रोमोसोम होते हैं उसको कहना चाहिए एंड्रोसोम कहा जाता है। वाई क्रोमोसोम को क्या कहा जाता है? एंड्रोसोम क्रोमोसोम्स। क्लियर? जो वाई क्रोमोसोम्स होते हैं उसमें टीडीएफ पाई जाती है। वाई क्रोमोसोम्स में TDF, testis determining factor, testis determining factor, इसी के कारण कहना चाहिए जिसमें वाई क्रोमोसोम पाए जाते हैं वे नर होते हैं, क्योंकि नर का गुण किसमें होते हैं? वाई क्रोमोसोम्स के टीडीएफ में होते हैं। क्लियर? वाई क्रोमोसोम में पाए जाने वाले जीन को, वैसे तो उसमें कम जीन पाए जाते हैं, वाई क्रोमोसोम में वैसे तो कम जीन पाए जाते हैं, जिसके कारण जीनों को उसमें निष्क्रिय जीन भी कह दिया जाता है, क्योंकि जीनों की संख्या कम होती है। लेकिन एक क्वेश्चन आता है, वाई क्रोमोसोम में पाए जाने वाले जीनों को क्या कहा जाता है? तो वाई क्रोमोसोम में पाए जाने वाले जीनों को होलांड्रिक जीन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? होलांड्रिक जीन। इसी होलांड्रिक जीन में हाइपरट्राइकोसिस पाई जाती है। हाइपरट्राइकोसिस मतलब जो ईयर होते हैं, जो कान होते हैं, कर्ण होते हैं, उसमें हेयर का पाया जाना और पिता से पुत्र, पिता से पुत्र अगली पीढ़ी में जाना, ये पिता से पुत्री में नहीं जाती है। हाइपरट्राइकोसिस मतलब कर्ण में हेयर का पाया जाना, पिता से पुत्र, पिता से पुत्र, ये वाई क्रोमोसोम में होलोंड्रिक जीन के कारण ही ये पाई जाती है। क्योंकि कहना चाहिए वाई क्रोमोसोम फीमेल में नहीं पाई जाती है, वाई क्रोमोसोम फीमेल में नहीं पाई जाती है, जिनके कारण उनके कर्ण में हेयर नहीं पाई जाती, मतलब हाइपरट्राइकोसिस की क्रिया फीमेल में नहीं जाती है पिता से। क्लियर? आ, तो यहाँ पर मानव में एलोसोम्स गुणसूत्रों की संख्या होती है, तो यहाँ पर उत्तर क्या आ जाएगा? कितनी होती है? दो, एक्स एक्स या फिर एक्स वाई। क्लियर? आगे है मानव स्पर्म में ऑटोसोम्स होते हैं, मानव शुक्राणु में ऑटोसोम्स होते हैं ग्यारह, बारह, सॉरी बाईस, चवालीस, पैंतालीस। तो यहाँ पर बाईस को माना गया है, बाईस जोड़ी होती है। हालांकि यहाँ पर चवालीस भी दे दिया गया है, वास्तव में यहाँ पर चवालीस नहीं होना है, तो यहाँ पर इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा है। ठीक है, तो यदि टोटल संख्या बताएंगे तब चवालीस कहेंगे, ऑटोसोम्स में संख्या चवालीस, लेकिन केवल ऑटोसोम्स लिखा गया है तो यहाँ पर कहना चाहिए संख्या कितनी है? बाईस है। क्लियर?
आगे है, एक अनिषेचित मानव अंडे में क्या होता है? तो जो कहना चाहिए जो फीमेल होती है उसमें आप लोग यदि क्रोमोसोम का स्थिति याद है तो इसमें एक ही सेकंड लगेगा इसको बताने में। क्लियर? तो उत्तर क्या आ जाएगा? डी, एक एक्स क्रोमोसोम। मतलब जो फीमेल के कहना चाहिए ओहम होती है उसमें तो 22 प्लस एक्स, तो केवल एक एक्स होती है, तो उत्तर क्या आ जाएगा? डी, एक एक्स क्रोमोसोम। ऊपर वाले तीनों ऑप्शन क्या है? दो एक्स क्रोमोसोम गलत, एक एक्स और वाई क्रोमोसोम गलत, एक वाई क्रोमोसोम गलत, तो उत्तर आ जाएगा 22 प्लस एक्स है तो केवल एक एक्स क्रोमोसोम मतलब डी। सत्रह नंबर का क्वेश्चन है तेरह, किसी पॉपुलेशन में, किसी पॉपुलेशन में जीन का कुल योग कहलाता है। तो किसी भी पॉपुलेशन में जीनों की कुल संख्या कहलाती है जीन पूल कहलाती है। क्या कहलाती है? जीन पूल, समष्टि पॉपुलेशन, मतलब किसी एक विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले जो जीव होते हैं। यहाँ पर मानव मतलब मानव नहीं कहा जा रहा है, ठीक है, मतलब एक क्षेत्र में, जैसे कोई भी आप एक क्षेत्र ले लीजिए, अपने जिला का क्षेत्र ले लीजिए, ठीक है, 10-20 किलोमीटर के क्षेत्र या फिर, या फिर पूरी एक जिला को ले लीजिए, तो वहाँ पर जितने भी जो पॉपुलेशन होते हैं उसमें जितने भी जीन होती है उनकी कुल संख्या को क्या कहा जाता है? जीन पूल कहा जाता है। क्लियर? अगला क्वेश्चन है, क्रोमोसोम शब्द किसने दिया था? क्रोमोसोम शब्द किसने दिया था? इसको मैं पिछले वीडियो में ही बताया था, ठीक है जी। क्रोमोसोम शब्द दिया था 1888 में वाल्डेयर नामक साइंटिस्ट ने, जबकि खोज किसने किया था? हॉफमिस्टर नामक साइंटिस्ट ने। जीन का खोज किसने किया था? जोहानसन नामक साइंटिस्ट ने 1909 में। क्लियर? जीन्स पाए जाते हैं तो जीन किसमें पाए जाएंगे? राइबोसोम, लाइसोसोम, क्रोमोसोम, स्फेरोसोम। तो ये किसमें पाए जाएंगे? क्रोमोसोम्स में, गुणसूत्र में, ठीक है। हमारे शरीर में न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम पाए जाते हैं, गुणसूत्र पाए जाते हैं छियालीस की संख्या में, और क्रोमोसोम में ही डीएनए पाई जाती है, और डीएनए के जो छोटे-छोटे भाग है उसको जीन कहा जाता है। जीन की संख्या हमारे शरीर में चालीस हज़ार से पचास हज़ार तक होते हैं। अलग-अलग पुस्तक में अलग-अलग होता है, किसी में चालीस, किसी में पचास, किसी में लिखा रहता है पचास हज़ार से एक लाख तक पाई जाती है। तो ये सभी जीन्स किसमें पाए जाते हैं? क्रोमोसोम्स में ही पाए जाते हैं। क्लियर? आगे है, क्रोमेटिन की रासायनिक प्रकृति होती है। क्रोमेटिन की रासायनिक प्रकृति होती है, तो क्रोमोसोम की रासायनिक प्रकृति क्या होती है?
क्रोमोसोम की रासायनिक प्रकृति क्या होती है? क्रोमेटिन मतलब क्रोमोसोम, क्रोमेटिन मतलब क्रोमोसोम। कोशिका के अंदर क्रोमोसोम हमेशा क्रोमोसोम के रूप में नहीं पाए जाते हैं। हालांकि हम लोग क्रोमोसोम ही कहते हैं, गुणसूत्र ही कहते हैं, लेकिन याद रखेंगे कोशिका के अंदर ये जो क्रोमोसोम्स होते हैं, ये गुणसूत्र होते हैं, हमेशा इस रूप में नहीं पाई जाती, ये पाई जाती है महीन धागे के रूप में, और इसको कहा जाता है क्रोमेटिन। ये जो महीन धागे के रूप में पाए जाते हैं क्रोमेटिन, ये सेल डिवीज़न के समय मेटाफेज अवस्था में एक दूसरे से जुड़ जाते हैं, संघनित हो जाते हैं और स्पष्ट रूप से अपनी संरचना को दिखाते हैं। उसी समय इसको कहा जाता है गुणसूत्र या फिर क्रोमोसोम। तो ये क्रोमोसोम की रासायनिक प्रकृति क्या होते हैं, मतलब ये किससे बने होते हैं? तो उत्तर आ जाएगा प्रथम, जैसे कि हम लोग पहले डीएनए जानते हैं, जो डीएनए होते हैं हिस्टोन प्रोटीन से क्रिया करते हैं। जो डीएनए होते हैं, डीएनए किससे बना होता है ये सब आपको लोग को पता होगा। डीएनए किससे बने होते हैं? तीन पदार्थों से मिलकर बने होते हैं। क्या क्या होते हैं? एक होते हैं डीऑक्सीराइबोज शर्करा, डीऑक्सीराइबोज शर्करा, आरएनए में राइबोज शर्करा, डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शर्करा, आरएनए में राइबोज शर्करा। दूसरा होता है नाइट्रोजन बेस, डीएनए और आरएनए दोनों में होते हैं नाइट्रोजन बेस, और ये दोनों में दो प्रकार के होते हैं, प्यूरिन और पिरिमिडिन, प्यूरिन और पिरिमिडिन। और ये चार प्रकार के होते हैं, adenine, guanine, cytosine, thymine. Adenine, guanine, cytosine, thymine. RNA में थाइमिन की जगह यूरासिल पाई जाती है। तो पहला पदार्थ हो गया डीऑक्सीराइबोज शर्करा, और दूसरा हो गया नाइट्रोजन बेस, और तीसरा होता है फास्फोरिक एसिड। यह हो गया डीएनए। डीएनए कहना चाहिए हिस्टोन प्रोटीन से क्रिया करती है या हिस्टोन प्रोटीन से जुड़ती है, तब किसका निर्माण होता है? गुणसूत्र का निर्माण होता है। तब यहाँ पर उत्तर क्या आ जाएगा? बी, नाभिकीय अम्ल और हिस्टोन प्रोटीन। और नॉन हिस्टोन प्रोटीन का अर्थ है कि कुछ प्रोकैरियोटिक कोशिका होते हैं, कुछ बैक्टीरिया होते हैं, उनमें उनका जो गुणसूत्र होता है न्यूक्लिक एसिड और नॉन हिस्टोन प्रोटीन से बने होते हैं। तो उत्तर क्या आ जाएगा यहाँ पर? बी, मतलब नाभिकीय अम्ल और हिस्टोन प्रोटीन या फिर नॉन हिस्टोन प्रोटीन। क्लियर। आगे क्वेश्चन है, वह जीन जो केवल वाई गुणसूत्र के विभेदन क्षेत्र पर ही पाए जाते हैं। तो अभी जस्ट आप लोग को बताया था, जो होलोंड्रिक जीन होते हैं वो केवल वाई गुणसूत्र में ही पाए जाते हैं और एक, एक विशेष स्थान में ही पाए जाते हैं, इसको होलोंड्रिक जीन कहा जाता है। कई बार पूछा जाता है होलोंड्रिक जीन किस में पाई जाती है, तो वाई क्रोमोसोम्स में पाई जाती है, और वाई क्रोमोसोम्स में टी डी एफ भी पाए जाते हैं। क्लियर।
आगे क्वेश्चन है, क्रॉसिंग ओवर किस अवस्था में होती है? क्रॉसिंग ओवर किस अवस्था में होती है? अभी आप लोग को बताया था मैं, पेकीटीन अवस्था में होती है, लेकिन यहाँ पर दो दो दे दिया है, leptotene, diplotene, pachytene, diplotene, zygotene, pachytene, zygotene, diplotene. तो अभी आप लोग को बताया था मैं, पेकीटीन अवस्था में क्रॉसिंग ओवर होता है, लेकिन उसके जस्ट बाद क्या होती है, डिप्लोटीन, जिसमें दोनों एक दूसरे से क्या होते हैं, अलग होते हैं। तो कई पुस्तकों में लिखा रहता है नब्बे प्रतिशत क्रॉसिंग ओवर होती है पेकीटीन में और दस प्रतिशत किस में होती है, डिप्लोटीन में। तो यहाँ पर उत्तर आ जाएगा बी, पेकीटीन, डिप्लोटीन। यदि आपको केवल एक बताना रहेगा, मतलब ऑप्शन में रहेगा मान लो लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पेकीटीन, डिप्लोटीन, तब आपको बताना है पेकीटीन, लेकिन यहाँ पर दो नाम दे दिया गया है तो उत्तर आ जाएगा बी, पेकीटीन और डिप्लोटीन। क्लियर। आगे क्वेश्चन है, लंबाई के घटते क्रम में क्रोमोसोम की व्यवस्था क्या कहलाती है? मान लो कहना चाहिए हमारे शरीर में जो तेईस जोड़ी क्रोमोसोम्स होते हैं, तेईस जोड़ी क्रोमोसोम्स होते हैं, यदि उसको केवल एक चित्र द्वारा प्रदर्शित करेंगे, केवल एक चित्र की सहायता से, तब उसको कहा जाता है कैरियोटाइप। तब उसको कहा जाता है कैरियोटाइप। मतलब मानव शरीर में जो तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं उसको आप केवल एक चित्र द्वारा बता दीजिए, चित्रों द्वारा प्रदर्शित कर दीजिए, तब उसको कहा जाता है कैरियोटाइप। लेकिन इसको आप घटते क्रम में बताएंगे या बढ़ते क्रम में बताएंगे या फिर किसी एक विशिष्ट लक्षण को लेकर बताएंगे। लंबाई यहाँ पर एक लक्षण है, घटते क्रम यहाँ पर एक लक्षण है, बढ़ते क्रमांक यहाँ पर एक लक्षण है। यदि जो तेईस जोड़ी क्रोमोसोम्स होते हैं, यदि उसको आप एक घटते क्रम में बताइए या फिर बढ़ते क्रम में बताइए, तब उसको हम लोग क्या कहेंगे? तब इसको कहा जाता है इडियोग्राम। इडियोग्राम पुस्तक में देखेंगे, कुछ पुस्तकों में दिया रहता है जो तेईस जोड़ी क्रोमोसोम्स होते हैं उसको एक चित्र में दिखाया जाता है और एक घटते हुए क्रम में बताया जाता है। ठीक है, जैसे वाई क्रोमोसोम सबसे छोटे होते हैं तो उसके सबसे लास्ट में बताया जाएगा। तेईसवें जोड़ी मान लो कहना चाहिए बड़े होते हैं तो पहले बताया जाएगा, बाईसवें जोड़ी मान लो छोटे हैं तो उसके बाद में बताया जाएगा। एक घटते क्रम या फिर बढ़ते क्रम में बताया जाएगा तब उसको इडियोग्राम, लेकिन केवल एक चित्र द्वारा प्रदर्शित करना, तब उसको कहलाएगा कैरियोटाइप। क्लियर। आगे है क्रोमोसोम जिनकी भुजाएं समान होती है या फिर बराबर होती है, इसको मैं पिछले वीडियो में बताया था। सेंट्रोमियर की कहने की स्थिति के आधार पर ये चार प्रकार के होते हैं, मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, और एक्रोसेंट्रिक और टीलोसेंट्रिक। जो मेटासेंट्रिक होती है उसमें सेंट्रोमियर मध्य में पाए जाते हैं, मतलब दोनों भुजा समान होती है पचास पचास, मेटासेंट्रिक। सब मेटासेंट्रिक में होती है जस्ट सेंट्रल के जस्ट बगल में, मतलब दो भुजा तो बनती है लेकिन एक साठ प्रतिशत और एक चालीस प्रतिशत, तब इसको बोलेंगे सब मेटासेंट्रिक। एक्रोसेंट्रिक दो भुजा तो बनती है लेकिन सेंट्रोमियर एकदम किनारे में स्थित हो जाती है, तो एक भुजा बहुत बड़ी मतलब पंचानवे प्रतिशत, एक भुजा बहुत छोटी मतलब वो पाँच प्रतिशत। और टीलोसेंट्रिक में तो केवल एक बिंदु के रूप में पाई जाती है, बाकी उसमें केवल एक ही भुजा होती है। तो उत्तर क्या आ जाएगा? क्रोमोसोम जिनकी भुजाएँ समान या बराबर होती है, तो उत्तर क्या आ जाएगा? ए, मतलब मेटासेंट्रिक। आगे, लिंग संलग्नता में विशेषता होती है, सेक्स लिंकेड इनहेरिटेंस या सेक्स लिंकेड में विशेषता होती है, तो उत्तर क्या है यहाँ पर? बी, मतलब जो सेक्स लिंकेड इनहेरिटेंस होते हैं, कलर ब्लाइंडनेस और जो हीमोफीलिया होते हैं, इसको कहना चाहिए क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस कहा जाता है। क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस, या इसको और शाब्दिक अर्थ में कहा जाता है पिता फिर पुत्री फिर पुत्र, पिता पुत्री पुत्र, पिता पुत्री पुत्र, या फिर क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस। क्लियर? तो यहाँ पर उत्तर क्या आ जाएगा? डी आएगा। क्या आ जाएगा? डी, क्योंकि इसमें दोनों हैं, क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस और पिता पुत्री पुत्र। क्लियर? डी। आगे क्वेश्चन है, क्रोमोसोम के एक से दो बनने की क्रिया कहलाती है। ये बहुत ही सिंपल है, क्रोमोसोम के एक से दो बनने की क्रिया क्या कहलाती है? डुप्लीकेशन। ये कहना चाहिए एस फ़ेज़ में होती है। जो सेल डिवीजन होता है दो अवस्था होती है, एक होता है इंटरफेज और एक होता है विभाजन अवस्था। जो इंटरफेज अवस्था होती है उसमें तीन सब स्टेज होते हैं, G one, G two, S phase. G one, G two, S phase. तो एस फ़ेज़ अवस्था में क्या होती है? डुप्लीकेशन की क्रिया होती है। क्लियर? आगे है, गुण सूत्रों की संख्या निश्चित होती है। गुण सूत्रों की संख्या निश्चित होती है, तो आप सब लोगों को पता होगा प्रत्येक जाति में गुण सूत्रों की संख्या क्या होती है? निश्चित होती है। जैसे मानव एक जाति है होमोसेपियंस, इसमें छियालीस मतलब छियालीस, कम या ज़्यादा हुआ तब वो सिंड्रोम है, वो डिसीज है। ठीक है। डॉग में एक निश्चित संख्या, चाहे कोई भी डॉग हो। आम का पौधा मैंगीफेरा इंडिका, उसमें एक निश्चित संख्या। नीम का पौधा एजेडिरेक्टा इंडिका, मतलब प्रत्येक जाति में इनकी संख्या कितनी होती है? निश्चित ही होती है। ड्रोसोफिला में आठ मतलब आठ। क्लियर?
आगे क्वेश्चन है, मानव जीनोम में पाए जाने वाले कुल नाइट्रोजनस क्षारों की संख्या लगभग होती है। मानव जीनोम में, मानव जीनोम मतलब मानव के शरीर में पाए जाने वाले जीनों की कुल संख्या, ठीक है। लेकिन विज्ञान शब्द में कई बार यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, उसमें जीनोम क्या है, तो उसमें उत्तर दिया रहता है हेप्लाइड क्रोमोसोम में, हेप्लाइड क्रोमोसोम मतलब अगुणित गुणसूत्रों में पाए जाने वाले जीनों की कुल संख्या क्या कहलाती है, जीनोम कहलाती है, ठीक है। लेकिन मानव जीनोम मतलब हमारे जीन में पाए जाने वाले कुल नाइट्रोजनस क्षारों की संख्या, नाइट्रोजन बेस की संख्या, तो बताया जाता है तीन बिलियन के आसपास, तीन बिलियन के आसपास। तो उत्तर आ जाएगा डी। क्लियर। लास्ट में क्वेश्चन है, क्रोमोसोम को किससे स्टेनिंग या अभिरंजित किया जाता है? जो क्रोमोसोम होते हैं उसको कहना चाहिए साफ देखने के लिए स्टेनिंग या फिर कहना चाहिए अभिरंजित किया जाता है। तो किस रासायनिक पदार्थ से उसको कहना चाहिए अभिरंजित किया जाता है? तो उत्तर क्या है यहाँ पर, एसीटोकार्मिन। उत्तर क्या है यहाँ पर, एसीटोकार्मिन। ठीक है जी। तो आज के लिए केवल इतना ही। उसके बाद अगले दिन पुनः मिलेंगे प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस के अंतर्गत जो आगे का जो टेस्ट है उसका हम लोग अध्ययन करेंगे। ठीक है, तो आज के लिए केवल इतना ही। मुझे उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप लोग मेरा प्रत्येक वीडियो को आप लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे तो आपको नीट के लिए विशेष रूप से लाभ मिलेगा। ठीक है, नीट को छोड़कर आप जब सेट का एग्ज़ाम दिलाएंगे, नेट का एग्ज़ाम दिलाएंगे, PGT बनेंगे, लेक्चरर बनेंगे, व्यापम का कोई भी आप एग्ज़ाम दिलाएंगे जो बायोलॉजी से रिलेटेड रहेगा, तो आपका एक भी क्वेश्चन नहीं चुकेगा। क्लियर। तो आज के लिए केवल इतना ही, कल पुनः मिलेंगे, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।